आप दोनोकी आज की अनरजी लेकर देखते हैं आज की अनरजी क्या निकल कर आती हैं इस खौपसूरत से डेक से क्या अनरजी निकल कर आती हैं आप दोनों के लिए मेरे व्यूवर्स की एनरजी पहले हम देखेंगे हमेशा की तरह फर्स्ट कार्ड है दे हर्मिट एट अफ कप्स अच्छा सीला दिया तुने मेरे प्यार का वाली एनरजी है तो बहुत सारे लोग सैड है टेमपरेंस बैलन्स में है कुछ लोग लवर्स बहुत सारे लोगों का रियूनियन हो चुका है या आज के दिन में होगा बॉटम ओफ देख है दे एमपरेंस ग्रेट ये है मेरे व्यूवर्स की एनरजी तो देखिए कलेक्टिव लेवल पे 80% व्यूवर्स ऐसे हैं जो एमपरेंस की एनरजी में है मतलब बहुत ज़ादा पाउरफुल अपने औरा को प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है अपनी इमेज अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को मिंटेन करके रखा हुआ है और अपनी फुल ओन एटिट्यूड में है अपना मैस्कलिन अपना फैमिन बैलंस्ट है कुछ लोग हैं जो आज के दिन में बिमार हो सकते हैं टेमपरेंस की एनरजी है या कहीं बाहर जा सकते हैं जो कि इनको कोई चोट लग जाए या कोई इस तरह की प्राब्लम हो सकती है थोड़ा सतर कर रही है आज के दिन में over and all आज का दिन आपका balanced है हमेशा की तरह, कुछ लोगों का आज की दिन में बहुत ही प्यारा, बहुत ही surprising reunion हो सकता है, अगर reunion recently हुआ है तो आप उस पल को enjoy कर सकते हैं, अपने partner के साथ घूम फिर सकते हैं, date पे जा सकते हैं, messages receive हो सकते हैं आज के दिन में, यहां पर यह भी नज़र आ रहा है कि आप में से कुछ लोग आज के दिन में बहुत जादा हर्मिट मोड में रहेंगे, मतलब जैसे hopeless होते रहेंगे, आदा एक घंटा hopeless रहेंगे, उसके बाद अचानक से एक energy आएगे और आपको लेगा नहीं, अभी तो जान बाकी है, अभी तो energy है, अभी हमारे प्यार में हिम्मत है, फिर थोड़े टाइम अच्छे से रहेंगे, balance रहेंगे, घूमेंगे, फिरेंगे, enjoy करेंगे, थोड़े के बाद फिर अपने आपको बहुत अकेला फील करने लगेगे, वापस उसी धर्रे पे, कुछ लोगों के साथ ये emotions के up and down हो सकते हैं, हो सकता है आप awakening journey में हो, हो सकता है आपकी awakening स्टार्ट हो गई हो, अगर आपका diet चेंज हुआ है, अगर आपके बहुत जादा ear में ringing sensations हो र अपर आजाते हैं, फिर उसके बाद नीचे जाता है, तो फिर लगता है, अब रिलाक्स हो रहा है, फिर उपर जाता है, फिर डर लगता है, उस तरह की कुछ लोगों की vibrations हो सकती है, असेंशन के टाइम आपकी soul high ascend होती है, तो आपके life में बहुत सारे changes आने लगते हैं, आप आपके diet में changes आएंगे, आपके skin या तो बहुत glow करेगी, या बिल्कुल dull हो जाएगी, या तो skin बिल्कुल अजीब सी हो जाएगी, जैसे कि आप अपने उमर से 10 साल बड़े दिखने लगेंगे, या बहुत मोटे या बहुत पतले, कुछ इस तरह के shifts होंगे weight में, इस तरह क changes अगर आ रहे हैं, तो आप समझ जाएं कि आप awakening process का part है, आज के दिन में कुछ लोग किसी relationship से move on करने के बारे में सोचेंगे, ऐसा thought आपके दिमाग में आएगा, कि या बस बहुत हो गया, अब और नहीं, अब मैं emotionally withdraw कर लूँगी, या कर लूँगा, अब ये जायत तेल ले ये वाली energy में आएंगे, भले ये temporary हो, लेकिन ये energy आज के दिन में कुछ लोगों की रहेगी, ठीक है, अब आते हैं आपके partner की energy पे, तो आपके partner की तरफ पहला card है wheel of fortune, दूसरा card है king of cups, तीसरा card है ace of swords, चोथा card है knight of wands, और bottom की energy है page of swords, तो ये आज के दिन में बहुत romantic, ब बहुत ज़्यादा, spy करते वे नज़र आ रहे हैं, आज के दिन में emotions में आकर कोई बड़े decisions ले सकते हैं, specially related with karmics, यहाँ पर ये भी नज़र आ रहा है कि आपको लेकर बहुत ज़्यादा attraction है, clear communication हो सकता है, या तो आपसे या तो अपनी family से, किसी तरह का clear cut, मतलब जो होता ह करना, clarity देना, देखें, यहाँ भी swords है, यहाँ भी swords है, तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है, communication बहुत ज़्यादा होगा, या तो आज इनके परिवार में यह बहुत ज़्यादा communicate करेंगे, या जो भी इनकी third party situation है, वहाँ पर कुछ rude communications हो सकती हैं, या आपकी तरफ बढ़ना चा आप लोगों से resonate होती है, तो जरूर बताईएगा, thank you so much, take care of yourself, bye bye